हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है अकड़। शिवानी बेटा, अपने भाई की शादी में कम से कम पंद्रह दिन पहले आ जाना। बहन के आने से भाई की शादी में रौनक पता चलेगी, वरना तो सन्नाटा पसरा रहेगा। लालिमा जी ने वीडियो कॉल पर अपनी बेटी शिवानी से बड़े लाड में कहा, अरे दीदी, आप इतने दिन पहले आकर क्या करेंगी? आप यहाँ आ जाएँगी तो घर के काम कौन करेगा? लालिमा की बातें सुनकर उनकी बहू करिश्मा ने उनके हाथ से फ़ोन लेकर अपनी ननद से कहा, तुम्हें तमीज़ नहीं है अपनी ननद से बात करने की, और तुम कौन होती हो मेरी बेटी से इस तरह कहने वाली? बहन अपने भाई की शादी में नहीं आएगी तो कौन आएगा? सब बहनों को अपने भाई की शादी का अरमान होता है। अब की ना आपने भेदभाव वाली बात। अब इसमें हमने कौन सा भेदभाव कर दिया तुम्हारे साथ? वैसे भी तुम पांच बहनें हो और मेरी बेटी इकलौती है, उसकी और तुम्हारी कोई बराबरी नहीं। मेरी बेटी की किस्मत तो ससुराल मायके दोनों तरफ से बहुत अच्छी है, तुम्हारी तो किस्मत हर जगह से खराब है। आप शायद भूल गई हैं, लेकिन मैं नहीं भूली हूँ। जब मेरे भाई की शादी के वक्त मेरे पापा का फ़ोन आपके पास आया था कि बहन जी केशव कार्ड देने आएगा तो आप करिश्मा को भेज दीजिएगा, लेकिन आपने उन्हें कितना सुनाया था। अभी भाई की शादी में बुलाने के लिए फ़ोन नहीं करते तो भी आप जीना दुश्वार कर देती, और कर दिया तो भी आप उन्हें सुना रही थी। जिस तरह आपको अपने बेटे की शादी में रौनक लगाने के लिए अपनी बेटी का इंतज़ार था, उसी तरह मेरे मम्मी पापा को मेरा इंतज़ार था और मुझे भी अपने भाई की शादी का बहुत अरमान था। लेकिन आपकी अकड़ जिद और बहू बेटे में भेदभावपूर्ण रवैये ने हम सबकी खुशियों पर ग्रहण लगा दिया। अपनी बेटी तो आपको हर छोटे मोटे मौक़ों पर मायके में चाहिए, लेकिन बहू को आप शादी ब्याह जैसे बड़े मौक़ों पर भी नहीं जाने देना चाहती हैं। कहते हुए करिश्मा काफ़ी गुस्से में थी। इधर लालिमा जी को अपने कहे गए शब्द याद आ गए कि उन्होंने किस तरह करिश्मा के पापा का अपमान किया था। तुम लोगों को अक्ल है या नहीं, जो करिश्मा को आठ दिन पहले ले जाने की बात कर रहे हो? वो चली जाएगी तो यहाँ घर के काम कौन करेगा? करिश्मा वैभव के साथ शादी वाले दिन आएगी और रात में वापस भी आ जाएगी। बहन जी, भाई की शादी है, बहनों को बड़ा अरमान है भाई की शादी का। बेटियों के आने से ही घर में शादी ब्याह पता चलेगा। भाई साहब, आपकी तो पांच पांच बेटियां हैं, करिश्मा नहीं पहुंचेगी तो क्या, बाकी चारों तो पहुंच ही जाएंगी। बहन जी, भले ही मेरे बेटे की पांच बहनें हैं, लेकिन उनके लिए उनका भाई तो एक ही है। खैर, जैसी आपकी मर्जी। कहते हुए मायूसी से फ़ोन रख दिया। वो ये सब सोच ही रही थी कि तभी एकदम से लालिमा जी का फ़ोन बजा। उठाया तो शिवानी की सासू माँ थी। बहन जी, शिवानी पंद्रह दिन पहले तो नहीं आ पाएगी, क्योंकि मेरे मायके में भी शादी है, लेकिन मैं उसे राहुल के साथ शादी वाले दिन ज़रूर भेज दूंगी और आप रात में ही उसे वापस भेज दीजिएगा। रोकने की जिद मत करिएगा, आखिर उसे भी अपनी घर गृहस्थी संभालने दीजिए।
आप ऐसे बार बार उसे मायके बुलाती रहेंगी तो वो ससुराल में टिक कर रहना ही नहीं चाहेगी। वैसे भी हमने देखा है, करिश्मा तो मायके जाती ही नहीं है, तो फिर जैसे आप बहू को रोक कर रखती हैं, वैसे ही अब हम भी अपनी बहू को ज़्यादा नहीं भेज पाएंगे। शिवानी की सासू माँ की बातें सुनकर लालिमा जी को अपने किए पर बड़ा ही अफसोस हुआ। उस समय तो वो बड़ी ही खुश हो रही थी कि उन्होंने अपनी बहू को उसके भाई की शादी में पहले से जाने से रोककर बहुत अच्छा किया। लेकिन आज पता चला किसी का दिल दुखाकर किसी का कभी भला नहीं होता। उन्होंने करिश्मा और उसके मायके वालों का दिल दुखाया था, आज खुद उनका और उनकी बेटी का दिल दुखा। अब कोई भेदभाव नहीं, सारा हिसाब बराबर हो गया। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।